ये भी कहना चाहूंगे कि हमारी पार्टी ने चुनाब खासकर बीजेपी को सत्ता में सत्ता से बाहर करने के लिए लड़ा था लेकिन दुख्यी बात ये हैं कि हमारी पार्टी अपने इस मक्सद में कामियाब नहीं हो सकी है और मुझे ये भी मालू हुआ है कि मध्य परदेश में अभी भी ये पार्टी यह सत्ता में आने के लिए पूरे जोड तोड में लगी हुई है जिसे रोकने के लिए हमारी पार्टी ने कांग्रेस पार्टी की सोच्वे नितियों से सैम्थी ना जताते हुए भी यहां मध्य परदेश में अपनी पार्टी का कांग्रेस पार्टी को सरकार बनाने के लिए समर्थन देने का फैसला लिया है ताकि बीजेपी अपने इस मकसद में काम्याब ना हो सके और जदी इस मामले में राजिस्तान परदेश में भी कांग्रेस पार्टी को हमारी पार्टी के समर्थन देने की हमें जरूरत मैसूस हुई तो फिर वहां भी बीजेपी को सता में आने से रूकने के लिए कांग्रेस पार्टी को समर्थन दिया जा सकता है